नमस्कार बच्चों, सोशोलॉजी की क्लास में आपका एक बार फिर से स्वागत है। हम लोग बीए पार्ट वन का सेकंड पेपर भारतीय समाज पढ़ रहे हैं। मैंने मेरे पिछले वीडियो में आपको संस्कृतिकरण टॉपिक के बारे में बताया था। आज मैं इसी टॉपिक को आगे बढ़ाऊँगी, लेकिन इसके पहले मैं आपको एक बार फिर से संस्कृतिकरण की परिभाषा एवं संस्कृतिकरण के बारे में शॉर्ट में बता देती हूँ। संस्कृतिकरण। डॉक्टर श्रीनिवास ने अपनी पुस्तक religion and society among the Coorgs of South India में जाति की गतिशीलता की प्रक्रिया को व्यक्त करने हेतु संस्कृतिकरण के प्रत्यय का प्रयोग किया। श्रीनिवास ने संस्कृतिकरण को इस प्रकार परिभाषित किया। संस्कृतिकरण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा कोई निम्न हिंदू जाति या कोई जनजाति अथवा कोई अन्य समूह किसी उच्च और प्राय द्विज जाति की दिशा में अपने रीति रिवाज, कर्मकांड, विचारधारा और पद्धति को बदलता है। सामान्यतः ऐसे परिवर्तनों के बाद निम्न जाति जातीय संस्तरण की प्रणाली में स्थानीय समुदाय में उसे परंपरागत रूप से जो स्थिति प्राप्त है उससे उच्च स्थिति का दावा करने लगती है। सामान्यतः बहुत दिनों तक, बल्कि वास्तव में एक दो पीढ़ियों तक दावा किए जाने के बाद ही उसे स्वीकृति मिलती है। संस्कृतिकरण की विशेषताएँ। संस्कृतिकरण की अवधारणा को इसकी विशेषताओं के आधार पर और स्पष्ट रूप से समझा जा सकता है। सामाजिक सांस्कृतिक सॉरी संस्कृतिकरण की विशेषताएँ नंबर वन है सामाजिक सांस्कृतिक परिवर्तन से संबंधित प्रक्रिया। सेकंड, उच्च जातियों का अनुकरण। थर्ड, सामाजिक आर्थिक एवं राजनीतिक उत्थान की आकांक्षा। फोर्थ, परंपरागत आदर्शों का परित्याग। फिफ्थ, उच्चता की भावना का अनुभव। सिक्स्थ, जातीय सोपान क्रम में उच्च स्थान। सेवेंथ पॉइंट है सामूहिक गतिशीलता। आठवां पॉइंट, निम्न जातियों एवं वर्गों से संबंधित। नाइन्थ, संस्कृतिकरण केवल ब्राह्मी ब्राह्मणीकरण नहीं है। नेक्स्ट, उच्च जातियों एवं वर्गों द्वारा विरोध। अगला पॉइंट, संस्कृतिकरण की प्रक्रिया एक दो तरफा प्रक्रिया। और अंत में विचारधारा को ग्रहण करने वाली प्रक्रिया।
अब हम पढ़ेंगे संस्कृतिकरण के आदर्श। श्रीनिवास ने प्रारंभ में संस्कृतिकरण के ब्राह्मणी आदर्श का उल्लेख किया। कुछ समाजशास्त्रियों ने इसकी आलोचना की। वास्तविकता यह है कि संस्कृतिकरण के आदर्श सदैव ब्राह्मण ही नहीं रहे हैं। संस्कृतिकरण के आदर्श हैं नंबर वन ब्राह्मणीय आदर्श, सेकंड वैश्य आदर्श, थर्ड क्षत्रिय आदर्श और चौथा चौथा है स्थानीय प्रभु जाति आदर्श। मतलब कि प्रभु जाति से मतलब है जो किसी क्षेत्र के अंदर जिस जाति का प्रभुत्व होता है वो जाति प्रभु जाति कहलाती है। अब हम अध्ययन करेंगे संस्कृतिकरण के स्रोत एवं कारक के बारे में। संस्कृतिकरण के स्रोत एवं कारक, sources and factors of Sanskritization. Srinivas ने संस्कृति संस्कृतिकरण की प्रक्रिया को प्रोत्साहन देने वाले कुछ स्रोतों या कारकों का उल्लेख किया है, वे निम्नलिखित हैं। नंबर वन, आधुनिक शिक्षा, या सेकंड यातायात एवं संचार साधनों का विकास, थर्ड औद्योगिकरण तथा नगरीकरण, फोर्थ पाश्चात्य संस्कृति एवं सभ्यता का प्रभाव, फिफ्थ प्रजातांत्रिक एवं समाजवादी विचारधारा, सिक्स्थ व्यवसाय संबंधी प्रतिबंधों का पतन, सेवेंथ धन के महत्व में वृद्धि, एट्थ धर्म के महत्व में कमी, नाइन्थ असंस्कृतिकरण की प्रक्रिया, टेंथ उच्च प्रशासनिक पदों पर पहुंच। अब हम अध्ययन करेंगे संस्कृतिकरण एक आलोचनात्मक मूल्यांकन। इसमें नंबर वन है विषम एवं जटिल अवधारणा है ये संस्कृतिकरण। सेकंड पॉइंट है अवधारणाओं का एक गुच्छा है। थर्ड स्पष्टता व तर्क संगतता का अभाव है इसमें। फोर्थ पॉइंट है परस्पर विरोधी बातें। फिफ्थ पॉइंट है अनुकरण की प्रक्रिया। छठा है संदर्भ समूह में अंतर। सातवां सिद्धांत की स्थापना नहीं करती यह अवधारणा। आठवां पॉइंट है मात्र भारत में जाति व्यवस्था के लिए उपयुक्त। नाइन्थ इकाई की अस्पष्टता। और दसवां पॉइंट है सर्वव्यापकता का अभाव।
अतः स्पष्ट है कि श्रीनिवास ने भारतीय समाज के संदर्भ में संस्कृतिकरण के संबंध में जो कुछ मौलिक बातें कही हैं, वे वैज्ञानिक नहीं हैं। उनमें अनेक कमियाँ हैं। इतना अवश्य कहा जा सकता है कि आपने भारतीय समाज के परिवर्तन के लिए संस्कृतिकरण की प्रक्रिया को बहुत अधिक व्यवस्थित एवं प्रभावपूर्ण ढंग से प्रस्तुत किया है, जिसके कारण विज्ञान जगत में इसको इनकी खोज एवं महत्वपूर्ण योगदान माना जाता है, जिसके कारण विज्ञान जगत में इसको इनकी खोज एवं महत्वपूर्ण योगदान माना जाता है। तो आज की क्लास में बस इतना ही। धन्यवाद।